आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ करेले बनाने का एकदम नया तरीका। ये करेले इतने टेस्टी, चटपटे, कुरकुरे होंगे कि आप बिना रोटी के ही इन्हें चट कर जाएंगे। तो फिर देर किस बात की, बनाते हैं। करेले बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चार करेले, जो कि मीडियम साइज़ के करेले हैं, बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं हैं और ज़्यादा छोटे भी नहीं हैं। करेलों को हमने अच्छे से धो लिया। इसके बाद इस तरह से हमें इसे कट करना है। बीच से इसे कट करेंगे कि ये दो टुकड़ों में जुड़ा रहना चाहिए। फिर हम इसे इसके पतले पतले स्ट्रिप्स काट लेंगे, लेकिन ध्यान रखिए हमें करेले को अलग-अलग नहीं कट करना है, ये आपस में जुड़ा रहना चाहिए, एक फ्लावर जैसा बनना चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से, या फिर आप चाहें तो चॉपिंग बोर्ड में रख करके पतली पतली स्ट्रिप्स में कट कीजिएगा। जितना पतला आप काट सकते हैं उतने ही टेस्टी ये करेले बनेंगे और कड़वे तो बिल्कुल भी नहीं होंगे। और इन करेलों की खास बात ये है कि आप इन्हें हफ्ते भर तक स्टोर कर सकते हैं, सफ़र में जा रहे हैं तो भी आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, करेले को हमने इस तरह से कट कर लिया है और ये सब आपस में जुड़ा हुआ है। तो इसको हम रख देते हैं साइड में। इसी तरह से हमने सारे करेले कट कर लिए हैं। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच नमक। तो अच्छे से नमक लगा देना है जिसके अंदर तक जाए, क्योंकि इसमें काफ़ी ज़्यादा कड़वाहट होती है। तो नमक डालने से क्या होता है कि जो करेले की कड़वाहट है वो निकल जाए। इसे साइड में रख दिया। एक प्लेट में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक चम्मच अमचूर पाउडर डाला है हमने। इसी में हम थोड़ा सा गरम मसाला भी डालेंगे और एक चम्मच के जितना हम सौंफ का पाउडर डाल देंगे। तो सौंफ को बस मैंने दरदरा कूट के डाला है। करेले में सौंफ का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, ज़रूर डालिएगा। मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमने इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और लगभग एक से डेढ़ चम्मच ही हमने इसमें डाला है चावल का आटा। बस इसे अच्छे से मिला लेना है। इधर दस पंद्रह मिनट हो गए हैं करेले इस तरीके से पानी छोड़ देंगे नमक की वजह से, तो जो इनका कड़वा पानी है वो हमें दबा दबा कर निकाल देना है। इसके बाद हम करेलों को पानी में डिप करेंगे और इन्हें अच्छे से वॉश कर लेंगे, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा नमक इसमें लगा है वो छूट जाए। जब आप इसे पानी में इस तरह से धुलेंगे तो जो बीज इसमें हैं, हार्ड बीज, वो भी निकल जाएंगे। और अगर कोई बीज नहीं निकलते हैं तो आप उसे निकाल दीजिएगा। सॉफ्ट बीज हैं तो रहने दीजिएगा, अगर बीज हार्ड हो तो बीज आपको निकाल देने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने करेलों का पानी ऐसे निचोड़ दिया है। अब एक करेला लेंगे और इस तरह से हमने जो मसाला तैयार किया है उसमें हमें गीले गीले करेलों को अच्छे से कोट कर लेना है, जिससे कि जो मसाला है वो अच्छे से लग जाना चाहिए इसमें, तभी हमारे जो करेले हैं वो बढ़िया Crispy बनेंगे।
तो एक कर लिया हमने। इसी तरीके से हम बाकी के सारे करेले भी रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये सारे करेले हमारे रेडी हैं। इन्हें हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ढक के रहने देंगे, जिससे कि जो मसाला है वो मॉइस्चर से अच्छे से चिपक जाएगा। ये देखिए कितने बढ़िया से मसाला करेले में चिपक गया है। अब गैस पे हमने एक पैन में रखा है तेल गरम होने के लिए, और जब तेल मीडियम गरम हो जाएगा, ये जो करेले हैं वो हम इसमें डाल देंगे और हमें इन्हें मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करना है। तो जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर करेले अंदर से कच्चे रह जाएंगे तो फिर ये कड़वे लगेंगे। तो बस मीडियम आंच में इन्हें अच्छे से सिकने दीजिए, बढ़िया से क्रिस्प होने दीजिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं करेले बढ़िया से क्रिस्प हो गए हैं और ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। ये करेले आप हफ्ते दस दिन तक रखे रहेंगे तो भी ख़राब नहीं होंगे। तो चाहें तो आप इन्हें सफ़र में कहीं जाना है तो आप इन करेलों को बना सकते हैं। तो मैंने इन्हें टिश्यू पेपर में निकाल लिया है और ये हमारे बहुत ही मज़ेदार Crispy karela बनके तैयार हैं। भाई, आपको हमारी ये नए तरीके की karele ki recipe कैसी लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा।